नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। प्री का पेपर या तो दे लिया होगा या तो देने वाले होंगे। ये वीडियो स्पेशली मेंस के लिए है, तो अगर आप प्री की तैयारी कर रहे हैं तो ना देखें। मुझे समझ नहीं आता कि कुछ लोग कहते हैं मैं प्री की तैयारी कर रहा हूँ, कुछ लोग कहते हैं मैं मेंस की तैयारी कर रहा हूँ। SSC is all about pre, और मेंस भी अब प्री की तरह हो गया। ऐसा नहीं मैथमेटिक्स का बहुत ज्यादा Weightage है। मैथमेटिक्स अब मान लो कि जो आपका मेंस है वो प्री का एक्सटेंडेड रूप है, प्री ही है, पांच पांच प्रश्न बढ़ा दिए गए, ऐसा ही मान लो। कुछ भी लेवल में चेंज नहीं होता। प्री के क्वेश्चंस उठा के देखोगे, कई बार प्री का क्वेश्चन मेंस के क्वेश्चन से टफ मिलेगा, कई बार मेंस के कुछ क्वेश्चन प्री के क्वेश्चन से टफ मिलेंगे। ओवरऑल अगर पेपर की बात करें, तीस क्वेश्चन उसका उठाए, प्री का जनरल क्वेश्चन, तो आपको ऑलमोस्ट सेम लेवल का पेपर मिलेगा। तो जो टीचर कहते हैं प्री का बैच है, मेंस का बैच है, या मेंस स्पेशल है, या प्री टू मेंस हीरो है, कोई मतलब नहीं। आप मैथमेटिक्स पढ़ो, cgl का सिलेबस पढ़ो, ना कि प्री लेवल मेंस, क्योंकि cgl के सिलेबस में उन्होंने प्रोबेबिलिटी और स्टेटिस्टिक्स छोड़ के बाकी कोई चीज ऐसा नहीं है जो प्री और मेंस के सिलेबस में सेम ना हो। ठीक है, तो स्टेटिस्टिक्स और जो प्रोबेबिलिटी है, ये दोनों चीजें अलग से पढ़ लो। बाकी प्री वाला सिलेबस आपने करा ही हो। अगर आप प्री क्वालिफाई कर रहे हो तो इतना मैं एक्सपेक्ट करता हूं आपसे कि two plus two is equal to four आपके लिए टफ नहीं होगा। और उसके सिवा अगर वो इजी है तो उसके सिवा मैं किसी को इजी भी नहीं लिखता। अगर टू प्लस टू का होल स्क्वायर के पावर थ्री अगर आपको मॉडरेट नहीं लगता तो वो भी मैंने इजी लिखा होगा। और अगर टू पावर थ्री के पावर नाइन के पावर सेवन मॉडरेट लगता है तो उसी को मैंने मॉडरेट लिखा है। और टफ का मतलब हो गया टू के पावर इक्यानवे के पावर बानवे, इसको टफ लिखा है मैंने। यहाँ पे इजी, मॉडरेट और टफ का डेफिनेशन मैं बता दे रहा हूँ। ये आपको जो दिख रहा है डेटा, ऐसे टेबल बनी हुई, ये एक दिन की टेबल बनाने में ये आप देख पा रहे होंगे, ऐसे ऐसे मैंने चा, चार पेज, मतलब इधर दोनों दोनों साइड, मतलब आठ पेज टोटल भरे हैं, और इसमें छह दिन की मेहनत है। तो अगर आपको नहीं पसंद आती वो आपकी चॉइस है, बट ये बेसिकली मैं उन गधों को टारगेट भी नहीं कर रहा जो मतलब अपने आप को गधा मान के बैठे, मेंटली गधा है, मतलब वो अपने आप को गधा मानते हैं इन द सेंस कि वो दिमाग बंद करके ये वीडियो देखेंगे। मैं उनको टारगेट कर रहा हूं जो प्री क्वालिफाई करके मेंस के लिए लगेंगे। प्री जो अभी नहीं, देखो कुछ बातें आपको हो सकता है समझ में आ रही हो, कुछ बातें ना समझ में आ रही हो, कुछ बातें आपको हो सकता है मेंस फेल होने के बाद या प्री फेल होने के बाद समझ आए, और कुछ सेम चीज होती है कि आदमी किसी के एक्सपीरियंस से कुछ लोग सीख लेते हैं, कुछ लोग ठोकर खा के ही सीखते हैं। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे हो। आपको हो सकता है मेरी बातें कड़वी लगे, हो सकता है आपको लगे व्यूज के लिए आया है, वो आपका ओपिनियन हो सकता है, but teaching is my hobby, और हॉबी कोई मक्कारी से नहीं करता, ये चीज ध्यान रखना। अब आता हूं इस डेटा पे। <clears throat> क्या है डेटा? देखो, जब से cgl का पैटर्न चेंज हुआ, मतलब मेंस का, वो 2022 में चेंज हुआ। उससे पहले 17, 18, 19, 20, 21, ये दोनों cgl में, ये तीनों cgl मैंने दिया है, और 20 21 मैंने खुद करवाया है। मतलब ये 18 में मैं पोस्टिंग लेके ज्वाइन कर चुका था, लेकिन 19 ऐसे दिया था कि डीबी में नहीं गया हालांकि, और 20 21 तो मैंने दिया ही नहीं, फॉर्म ही नहीं भरा। 17 मेरा पहला cgl था, और उसके पहले प्री मेंस टीयर थ्री, ये सब, मतलब इसमें तीनों में मैं क्वालिफाई हो चुका हूँ। और उससे पहले वाले मैंने उन्नीस सौ सत्तानवे से लेके और 2000 अभी कौन सा चल रहा है 23, इस तक के प्री मेंस cgl CPO CHSL सारे क्वेश्चंस करें और कराए भी हैं। यहाँ 17 से लेके तो सारे करवाए ही हैं।
चलो वो छोड़ो। मेंस के मैंने 2011 से लेके 2023 तक के सारे क्वेश्चंस करवाए हैं, इस वजह से मुझे पता है कि प्री का मेंस का लेवल कैसा बढ़ा है या कैसा घटा है, ठीक है। वो सारी चीजों का आप टेंशन छोड़ दो। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो मुझ पर विश्वास करो कि ये चीजें मैंने खूब अच्छे से करी हैं, आपको वो करने की जरूरत नहीं है। और मेरा रोल ये है कि अगर आप उस लाइन पे सिलेक्शन की लाइन पे यहाँ पे खड़े, मान लो ये सिलेक्शन की लाइन है, आप यहाँ खड़े हो, मैं आपको धक्का देके यहाँ पहुंचा दूं, ना कि आपको यहाँ पे कंफ्यूज करके इधर दौड़ा दूं, इधर दौड़ा दूं, यहाँ सिलेक्शन यहाँ इस लाइन में इस डायरेक्शन में ना मदद करके आप आपको बैच के लिए दौड़ा दूं, आपको मोटिवेशन के लिए दौड़ा दूं, आपको स्ट्रेटजी के लिए दौड़ा दूं, ऐसा मेरा मकसद है भी नहीं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि इस वीडियो का मकसद क्या है। ये आपको जो डेटा दिख रहा है ये cgl 2022 के बाद जब आपसे जब से आपके एग्जाम में 30 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के आने लगे तब से कुछ एनालिसिस किया मैंने। ये मैं क्यों कर रहा हूं, ताकि मेंस से पहले मैं आपको एक महीने में कम से कम 30 वीडियो ऐसी दे पाऊं जो अगर आप उतनी 30 वीडियो कर लो तो आप मेंस के लिए 100% क्वेश्चन करने के लिए रेडी हो जाओ मैथमेटिक्स में। और आपको बाकी इंग्लिश का, रीजनिंग का, कंप्यूटर का और जीएस का ये टाइम भी इसमें ना डिवोट करना पड़े। कुछ लोग मैथमेटिक्स के पीछे फोबिया होती है तो इतना पागल हो जाते हैं कि ये तीनों सेक्शंस को कंपनसेट, मतलब <laughs> इन तीनों सेक्शंस को वो कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं और मैथमेटिक्स से इसको कभी कंपनसेट नहीं किया जा सकता। आपको सिलेक्शन लेना है, आपको 4600 ग्रेड पे चाहिए, आपको 80,000 पर मंथ सैलरी चाहिए, ना कि आपको मैथमेटिक्स का टीचर बनना है। तो इसी वजह से मैं किसी सब्जेक्ट का टीचर बनने के लिए आपको मोटिवेट नहीं करता, इसीलिए ये वीडियो लाई गई है कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, वो चीजें या क्या चीज आप छोड़ सकते हो, वो सारी चीजों पे बात करेंगे। मैंने यहाँ पे दो चीजों का डिस्कशन करा है, एक कितने क्वेश्चंस आए हैं उस टॉपिक के और उनका लेवल क्या है, और उनका ओवरऑल पांच शिफ्ट में, जैसे देखो cgl 2022 के चार शिफ्ट हुए थे, ये चारों शिफ्ट 2022 के और cgl mains 2023, यानी पांच शिफ्ट का एनालिसिस किया गया, यानी जब से आपका पैटर्न चेंज हुआ तब से एनालिसिस किया गया, ठीक है। अब आप कहेंगे डायरेक्ट ये आपको पीडीएफ शेयर कर देते, नहीं, मैं कुछ चीजें समझाना चाहता हूँ। जैसे देखो simple interest and compound interest के क्वेश्चंस दो आए सेकेंड मार्च को, इसमें इंस्टॉलमेंट भी हो सकती है। मैंने simple interest and compound interest and instalment इस वजह से लिखा ताकि मतलब मैक्सिमम शिफ्ट में ऐसा है कि सिंपल एसआई एंड सीआई ही आया है, ठीक है, बट एक आध शिफ्ट में एक क्वेश्चन इसका भी आ गया इंस्टॉलमेंट का, तो इसी वजह से मैंने तीनों इंक्लूड करके एक टॉपिक बना दिया। मैं ऐसा भी कर सकता था कि pipe and cistern and time and work को एक टॉपिक बनाता, बट थोड़ा कुछ लोग अलग अलग मानते हैं, मैंने अलग लिखा। देखो अगर मैं बात करूं, आप यहां से देखते चलेंगे कि सिंप्लीफिकेशन के दो क्वेश्चन आए, ऐसे परसेंटेज के कितने क्वेश्चन है आप देख सकते हैं। टोटल 30 क्वेश्चंस में से कौन कौन से नहीं है, एवरेज नहीं है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री नहीं है, टाइम एंड वर्क नहीं है, और ऐसे आप ऊपर देख पा रहे होंगे बाकी सबके क्वेश्चंस आए हैं। ऐसे अलग अलग एग्जाम में आप देख पा रहे होंगे कि इसमें मिक्सचर एंड एलिगेशन नहीं आया, इसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री नहीं है, टाइम एंड वर्क नहीं आया, इसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री नहीं आया, पाइप एंड सिस्टर्न नहीं आया। इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस के टच किए गए, और यहाँ पे अगर आप देखें तो इसमें पाइप एंड सिस्टर्न ट्रिगोनोमेट्री नहीं आया, अलजेब्रा नहीं आया, और ऐसे आप देखें तो मतलब हर पेपर में कुछ ना कुछ ssc ने बदलाव किया है कि किसी में कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, किसी में कोई क्वेश्चन पूछ रही है।
लेकिन आप देख पा रहे होंगे कि मोस्ट कॉमन थिंग जो है वो ये है कि कुछ टाइप के क्वेश्चन है जो नहीं पूछे गए। जैसे अगर हम उठाएं तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री ना इधर पूछी गई, ना इधर पूछी गई, ना इधर पूछी गई, इधर आई और इधर फिर नहीं पूछी गई। यानी एक शिफ्ट में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री मेंस में आई, इसके लिए कुछ लोग पागल हो जाते हैं। लेकिन मैं बताऊं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की एक घंटे की अपनी वीडियो में प्रमोट नहीं कर रहा, लेकिन एक घंटे की वीडियो उससे आपके जो भी मेंस में क्वेश्चंस आएंगे वो हो जाएंगे। तो आप इसमें बहुत ज्यादा टाइम डिवोट करने के पीछे ना भागो। किसी टीचर की एक, मैं इस वजह से अपनी सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि एक घंटे में मैंने पूरा कॉन्सेप्ट करवाया, तो आप एक घंटे की वो वीडियो देख लेना, coordinate geometry by Rohit Tripathi, अभी लेटेस्ट वीडियो है वो देख लेना, उससे ऊपर कुछ नहीं जाएगा। इसमें एक घंटे से ज्यादा टाइम डिवोट ना करें आप अपना, ठीक है। आप देखते हैं अगर मैं बात करूं ऐसे थर्ड मार्च की, तो थर्ड मार्च में देखो दो क्वेश्चंस आए सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट के, चार क्वेश्चंस आए सिंप्लीफिकेशन के। देखो आप इजी वाले, तो ये इजी वाले इस वजह से लिखा है कि ये आपसे प्री अगर आपने क्वालिफाई किया तो ये आपसे सारे हो जाएंगे। आप पेपर उठाना जिसमें इजी लिखा है ना, इसको करने में आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं होने वाली। आपको मेहनत हमेशा किस पे करनी, जैसे परसेंटेज का एक मॉडरेट आ गया, मॉडरेट का मतलब ये थोड़ी है कि परसेंटेज में कोई नया कॉन्सेप्ट बना दिया कि भैया हलवा कॉन्सेप्ट छोड़ के अब आप बलुआ कॉन्सेप्ट आया, नहीं ऐसा नहीं है। इसमें हो सकता है कैलकुलेशन ज्यादा दे दी हो, इलेक्शन वाले क्वेश्चन पूछे और कैलकुलेशन ज्यादा दे दी हो, तो इस वजह से मैंने मॉडरेट लिख दिया। जहां पे भी कैलकुलेशन बढ़ी वहां पे मैंने मॉडरेट लिखा। ऐसे मेंसुरेशन में मॉडरेट, मॉडरेट मतलब सारे क्वेश्चन मॉडरेट नहीं हुए हैं, लेकिन दो क्वेश्चन अगर इजी थे, एक मॉडरेट हुआ एक टफ हुआ, तो मैंने ओवरऑल मॉडरेट लिखा। ऐसे अगर आप देखो प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन, चूंकि प्रोबेबिलिटी नहीं थी, पहली बार आई थी 2023 में, बाईस मेंस में, इस वजह से मॉडरेट थी, बाकी क्वेश्चन मॉडरेट नहीं था। और अगर हम बात करें एवरेज की तो इजी था, बाकी ये सारे टॉपिक्स इजी थे, ठीक है। अगर हम ऐसे बात करें, देखो दूसरे सिक्स मार्च की बात करें तो सिक्स मार्च में आप देखें easy to moderate simple interest compound interest, इसमें इंस्टॉलमेंट का क्वेश्चन आया था जो कि अगर आप देखें तो थोड़ा सा मॉडरेट था, या फिर ऐसा हो सकता है, मुझे याद नहीं कि इंस्टॉलमेंट का क्वेश्चन था या किसका था, लेकिन हाँ ये है कि मॉडरेट मैंने लिखा तो कैलकुलेशन ज्यादा हो गई, या फिर हो सकता है कि डेसिमल में रेट दी हो, डेसिमल में टाइम दिया हो, ऐसा कुछ। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस में कभी क्वेश्चन टफ नहीं हो सकता, रेस वाले क्वेश्चन आते हैं तो आप कंफ्यूज कई बार हो जाते हो, आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होती, इस वजह से आपको लगता है टफ है, बाकी वो कैलकुलेटिव हो सकते हैं, टफ नहीं हो सकते। मेंसुरेशन मॉडरेट कब, जब से प्रिज्म पिरामिड पूछ लिया, थोड़ा ज्यादा फॉर्मूला लगाना पड़ा, दो कॉन्सेप्ट लग गए तो उसको मॉडरेट लिखा। प्रॉफिट एंड लॉस में मॉडरेट इस वजह से लिखा कि मान लो कोई बेईमान व्यापारी था, उसने बेईमानी भी करी और बढ़ा के भी बेचा, फिर उसके बाद में तीसरे तीसरी बार बेईमानी कर ली, मतलब एक तौलते खरीदते टाइम बेईमानी करी, एक बेचते टाइम बेईमानी करी और एक क्रय मूल्य को बढ़ा के यानी कि बीस परसेंट का और प्रॉफिट लेता। तो इस तरह के क्वेश्चन अगर आएंगे तो उसको मैंने मॉडरेट लिखा। अच्छा रेशियो एंड पार्टनरशिप में इसमें ऐसा है कि छह महीने तक बिजनेस करा, फिर तीन महीने के लिए भाग गया, फिर दो महीने के लिए, ऐसे क्वेश्चन जब आएंगे तो उसको मैंने मॉडरेट लिखा। प्रोबेबिलिटी फिर नया कॉन्सेप्ट है इस वजह से मॉडरेट, बाकी आपको देख, देखने में आएगा इजी लिखा। अब आपको समझ में आ गया होगा इजी मॉडरेट मैंने क्यों लिखा, वो क्लियर हो गया।
अब हम आते हैं कि ये डेटा का मतलब क्या है। देखो अगर मैं बात करूं कि पांच शिफ्ट में टोटल क्वेश्चंस कितने आए, तो ग्यारह क्वेश्चंस आए हैं simple interest and compound interest में पैटर्न चेंज होने के बाद। पांच शिफ्ट में आए, यानी कि दो पॉइंट दो क्वेश्चन पर शिफ्ट लगभग एवरेज बन रहा है, यानी हम कह सकते हैं दो से तीन question S I C I and average से आपके देखने में आते हैं पर शिफ्ट में, ठीक है। फिर आप ऐसे देखें सिंप्लीफिकेशन का तीन क्वेश्चन पर शिफ्ट में एवरेज, ऐसे परसेंटेज के नौ क्वेश्चन टोटल पूछे गए तो एक पॉइंट आठ एवरेज आया। इसका टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के चार क्वेश्चन पूछे गए, मिक्सचर एलिगेशन के तीन क्वेश्चन पूछे गए। अगर हम बात करें ये अपना कौन सा, मतलब तीन नहीं कितने, हाँ तीन पूछे गए, तीन पूछे गए। हाइट एंड डिस्टेंस के बात करें तो सात क्वेश्चन टोटल पूछे गए, क्योंकि प्री में तो हाइट एंड डिस्टेंस बहुत कम आता है, मेंस में ही आता है। मेंसुरेशन के पंद्रह क्वेश्चन पूछे गए टोटल, ज्योमेट्री के पंद्रह क्वेश्चन, ऐसे आप देखें चौदह क्वेश्चन, ऐसे अलग अलग टॉपिक के कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए ये मैंने दिखा। अब देखते हैं ये मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, ये ग्रीन और रेड कलर का मतलब क्या है। यहाँ पे जो ग्रीन लिखा है, मैं ये यहाँ पे लिख दे रहा हूं, जो ग्रीन है ना इसका मतलब है कि ये हाई चांसेस है इसके आने के, यानी कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ग्रीन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, यानी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन कहने का मतलब कि ये कैलकुलेशन अगर आपकी अच्छी है तो ये आपका अच्छा हो जाएगा। आते आते हैं मेंसुरेशन, मेंसुरेशन में अगर आपके फॉर्मूले अच्छे हैं, फॉर्मूले अगर आपको याद है तो आपका अच्छा हो जाएगा। ज्योमेट्री कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर है तो अच्छा। ज्योमेट्री का मतलब ये नहीं कि ज्योमेट्री में सीधे उठाया सर्कल के ही तीन पूछ ले, नहीं। ज्योमेट्री का मतलब होता है सर्कल, ट्राइंगल और क्वाड्रिलेटरल, चारों से प्रश्न तीनों से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एक इससे आएगा, एक इससे आएगा, एक इससे आएगा, ऐसे करके ssc सेट करती है। या कई बार क्या होता है दो क्वेश्चन ट्रायंगल से, एक क्वाड्रिलेटरल से, या कई बार ऐसा हुआ कि दो इससे पूछा, एक इससे पूछा, एक इससे पूछा, तो कई बार चार पूछ लेते, कई बार तीन। तो आप देखेंगे कि मिनिमम अगर क्वेश्चंस की बात करें तो सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट के मिनिमम दो क्वेश्चंस आए हैं। यहाँ पे देखो मिनिमम यहाँ पे दो क्वेश्चन आए हैं और मैक्सिमम तीन क्वेश्चन आए। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं, पहले तो सबसे Weightage वाले टॉपिक्स की बात कर लेते हैं। Weightage वाले में देखें, मैं मार्क कर दे रहा हूं, दो से ऊपर वाले सारे Weightage, मतलब उनका हाई Weightage यानी कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। ये सारे ग्रीन जहां पे दिख रहा है वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, यानी ये है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। आपको SICI, simplification, mensuration, geometry, number system, ये है आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। अगर मैं बात करूं प्रॉफिट एंड लॉस की, तो प्री के लिए तो वो इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, लेकिन मेंस के लिए देखो दो क्वेश्चन पर सिर्फ पूछा जाता है, तो ये हम कह सकते हैं कि एवरेज टॉपिक्स। आपको मैं बता दूं जो ग्रीन वाले हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो ग्रीन से येलो की तरफ चेंज हो रहे हैं वो एवरेज टॉपिक्स हैं, और जो रेड है वो मेगा टॉपिक है, यानी कि इनका इंपॉर्टेंस कम है। जैसे कि हम बात करें height and distance, mixture alligation, mixture alligation का हर शिफ्ट में एक आध क्वेश्चन आता है, लेकिन आप छोड़ नहीं सकते। कुछ लोग कहेंगे कि एक आध क्वेश्चन आता है तो मैं छोड़ दूं, नहीं छोड़ सकते, ठीक है। हो सकता है आपके शिफ्ट में ना भी आए, जैसे देखो यहाँ पे नहीं आया था, लेकिन हो सकता है आपके शिफ्ट में आ भी जाए। तो अगर आपको मिक्सचर एलिगेशन में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है तो छोड़ सकते हो, मैं ये कहूंगा। मतलब बहुत, बाकी इंग्लिश आपकी बहुत अच्छी, रीजनिंग बहुत अच्छी, और मैथमेटिक्स में अगर आपको लगता है कि आपके पास उतना टाइम नहीं है तो आप छोड़ देना, अदरवाइज मिक्सचर एलिगेशन की भी अपनी वीडियो वो कर लेना, हो जाएगा। ऐसे अगर आप देखो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में, लेस इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में अगर हम बात करें तो ऐसे पाइप एंड सिस्टर्न है, पाइप एंड सिस्टर्न और टाइम एंड वर्क मिला के आपका मतलब एक से दो क्वेश्चन आते ही आते हैं। हो सकता है किसी शिफ्ट में एक ही आए और हो सकता है दो क्वेश्चन आ जाए, हो सकता है दोनों टाइम एंड वर्क से हो या हो सकता है एक टाइम एंड वर्क एक पाइप एंड सिस्टर्न से हो। ये जो आपको दिख रहा है ये है कि आपके हिसाब से कितने क्वेश्चंस आने चाहिए। जैसे सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट से दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, इससे मान लो तीन क्वेश्चन आते हैं, इससे एक से दो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, मतलब दो क्वेश्चन मान लो जनरली आते हैं, इससे एक क्वेश्चन, इससे एक क्वेश्चन आता है, इससे एक से दो क्वेश्चन आते हैं, इससे तीन क्वेश्चन आते हैं, इससे तीन क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप इसके हिसाब से सेट करो। मान लो अब टॉपिक की बात करते हैं, देखो कौन सा टॉपिक इजी है कौन सा टफ है। अगर आप देखो मेंसुरेशन के आगे मैंने कहीं पे टफ लिखा है, mensuration, mensuration moderate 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 moderate, यानी कि तीन क्वेश्चन आते हैं, दस नंबर आपका मेंस के लिए समझ लो फिक्स कर रहे हैं, है मॉडरेट। अगर आप ये देखो easy to moderate, geometry easy to moderate है, ये भी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी अगर ये देखो <clears throat> नंबर सिस्टम कैलकुलेटिव है, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, कहीं भी टफ नहीं है। अगर आप देखो सिंप्लीफिकेशन कैलकुलेटिव हो सकता है लेकिन टफ नहीं है। अगर आप ऐसे और देखो, ये देखो रेशियो पार्टनरशिप यहाँ पे मॉडरेट है, और अगर स्टेटिस्टिक्स की बात करें तो मॉडरेट है, बाकी टफ नहीं है। टफ बस एक दो टॉपिक आपको मिलेंगे, प्रोबेबिलिटी उसके एक से दो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अगर आपको प्रोबेबिलिटी आ गई मैं करवा दूंगा, अभी तक नहीं करवाई, करवा दूंगा, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब आप इसके हिसाब से जो एवरेज दिख रहा है इसके हिसाब से प्लान करना है। अब मैं कुछ चीजें बताना चाह रहा हूं, ठीक है। ये आपको दिख गया कि क्या क्या चीजें मैंने बताई कि एवरेज कैसा है, उनका लेवल क्या होगा प्रश्न का, वो सारी चीजें। पहली चीज आपको प्लान ये करनी है कि जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ना, इनको देखो कि आपसे हो गए। मान लो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करें तीन, तीन छह, तीन नौ और तीन बारह, और मान लो ये दोनों बारह और चार सोलह, सोलह क्वेश्चन तो आपके सोलह, ये मान लो दो इधर अठारह क्वेश्चन तो आपके ये हो गए और दो क्वेश्चन ये, बीस क्वेश्चन के अराउंड आपके ऐसे हो गए जो फिक्स है, आएंगे आएंगे। तो ये बीस क्वेश्चन तो आपको करने ही करने, इन कॉन्सेप्ट को क्लियरिटी अच्छे से हो जानी चाहिए आपकी। अब आते हैं अगले इंपॉर्टेंट चीज पर, बीस क्वेश्चन ये हो गए। उसके पहले आप ये देखो कि ये इन बीस क्वेश्चंस की कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, इन बीस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, यानी इन टॉपिक्स की simple interest, compound interest, simplification, mensuration, geometry, ये कौन सा है, profit and loss, number system, ratio and partnership, statistics, और अगर हम बात करें यहाँ पे और आ जाते हैं एवरेज। ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपको ये देखना है, परसेंटेज में मार्क कर लेना। ये ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको सबसे पहले देखना है कि ये हो गए, अब ये हो गए, उसके बाद आप निश्चिंत हो जाओ कि आपके बीस से पच्चीस प्रश्न हो जाएंगे। अब आते हैं जो मतलब जिससे एक आध प्रश्न आते हैं। जैसे अगर मैं देखूं, ये देखो ट्रिगोनोमेट्री से एक प्रश्न आया, प्रोबेबिलिटी से एक से दो प्रश्न आया, अगर मैं बात करूं टाइम एंड वर्क से एक से दो प्रश्न आया, फिर ये देखना है कि इनका प्रैक्टिस। और ये जो लीस्ट इंपॉर्टेंट वाले, जब आपको छोड़ना भी है कि मान लो आपका इंग्लिश अच्छा है, आपकी रीजनिंग अच्छी है, आपका जीके अच्छा है और मैथमेटिक्स नॉन मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से आपको छोड़ना भी है कोई टॉपिक, तो आप इनमें से छोड़ना, ऐसा नहीं कि कोई भी रैंडम टॉपिक छोड़ के चले गए कि सर मैं सिंप्लीफिकेशन मैं कैलकुलेशन नहीं करूंगा, कैलकुलेशन नहीं करोगे परसेंटेज नहीं होगा, आपसे कोई भी कैलकुले ये जो आपका तीस क्वेश्चन है ना, इसमें मान लेना पंद्रह क्वेश्चन केवल कैलकुलेशन बेस्ड है, तो कैलकुलेशन पे बिना काम किए आपसे नहीं हो पाएगा। अब आप कह रहे हो मैं ऐसा मैं सिंप्लीफिकेशन छोड़ दे रहा हूँ गुरुजी, मेंसुरेशन और ज्योमेट्री के फॉर्मूले छोड़ दे रहा हूँ, आपके दस क्वेश्चन गए गए दस क्वेश्चन। अब दस क्वेश्चन मतलब तीस नंबर, और तीस नंबर से फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे से आप बाहर हो सकते हो। तो ऐसे टॉपिक्स अगर आपको छोड़ना भी है एक आध दो टॉपिक, तो ऐसे टॉपिक छोड़ सकते हो। मतलब पहली चीज तो मैं कहूंगा सारे कर सकते हो, आपके पास टाइम है। इन केस आपके पास लास्ट में नहीं बचता टाइम, और लास्ट में मान लो एक ही महीने का टाइम मैथमेटिक्स के लिए बचता है, बाकी सेक्शंस आप बहुत अच्छा करना चाहते हो, तो आपको लीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को छोड़ना है, ना कि वही छोड़ दो जो सबसे ज्यादा है। और ये कोई एक पेपर का डेटा नहीं है, ये मैंने पांच पेपर, पिछले जो पांच पेपर हुए उन सबका डेटा का वो करा है, मतलब एनालिसिस करा है उसके बेसिस पे। तो टॉप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पता चल गए, ये पता चल गया। अब आपको इंपॉर्टेंट चीजें क्या है वो मैं बताता हूं। मैथमेटिक्स पे, मैथ्स पे कभी इतना टाइम ना देना कि इंग्लिश, रीजनिंग, जीके के साथ आपको खेलना पड़ जाए। मतलब कि इसमें आपका अगर 10-10% नुकसान हो गया ना, मैथमेटिक्स में 100% स्कोर करके भी कोई फायदा नहीं। आपको मैं बताता हूं, जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, नब्बे नंबर का आपका मैथ्स हो गया, नब्बे नंबर का आपकी रीजनिंग हो गई, एक सौ पैंतीस की इंग्लिश हो गई, ठीक है, और आ, अपना कितना बचा, ये कितने का होता है, पचहत्तर नंबर का जीके हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखो ये तीन सौ नब्बे नंबर का आपका पेपर हो गया, तीन सौ नब्बे मान लो मैथमेटिक्स में आपने पूरा किया और रीजनिंग में अस्सी आया, मान लो इधर आपने एक सौ सत्तर कर लिया और उसके चक्कर में इंग्लिश में आपके अस्सी आए और जीके में आपके तीस आ गए, अस्सी तीस एक सौ दस, एक सौ दस और एक सौ सत्तर दो सौ अस्सी। आप मैथमेटिक्स में हंड्रेड परसेंट स्कोर करके भी दो सौ अस्सी पे खड़े। कोई क्या काम कर रहा है कि मैथमेटिक्स में पचहत्तर ला रहा है, रीजनिंग भी पचहत्तर ला रहा है, इंग्लिश में एक सौ बीस एक सौ तीस ले आ रहा है और जीके में मान लो उसके पचास आ गए, तो कितना हुआ एक सौ तीस, एक सौ पचास, एक सौ अस्सी और डेढ़ सौ, तीन सौ तीस। आप मैथमेटिक्स के तो टीचर हो, लेकिन आपसे वो पचास नंबर ज्यादा है, वो फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे होम टाउन मान लो ले रहा है और आप मान लो बाहर हो रहे हो, पचास नंबर के डिफरेंस में ये होगा। तो आपको ये समझना है कि ना कि ही परफेक्शन में बाजो कि मैथमेटिक्स में मैं हंड्रेड परसेंट स्कोर करूंगा, रीजनिंग में मैं हंड्रेड परसेंट स्कोर करूंगा। आपको ये देखना है कि बाकी सेक्शंस ना उसके, आपको मैं बता दूं सबसे जो कम इंप्रूवमेंट होता है, इंस्टेंट इंप्रूवमेंट, वो आपको मैथमेटिक्स में दिखेगा। और सबसे अगर आपने एक महीने लगातार पढ़ दिया तो सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट इंग्लिश हो सकती है। मैं मैथमेटिक्स का टीचर होके भी बता रहा हूं, अगर आपको लगता है कि आप दस दिन में मैथमेटिक्स में बहुत स्ट्रांग हो जाओगे, पॉसिबल नहीं है, लेकिन दस दिन अगर आपने अंग्रेजी पढ़ी तो आप स्ट्रांग हो सकते हो, यह भी मानो। मैं हमेशा आपको मेंस, चूंकि आप मेंस रेडी हो, प्री वाले बच्चों को तो मैं बता देता कि नहीं भैया मैथमेटिक्स पढ़ो, मैथमेटिक्स पढ़ो। अब आप एक स्टेप यहां से, ये प्री का स्टेप था, ये मेंस के स्टेप पे पहुंच चुके हो। आपको यहां से बेटा नौकरी लेनी, बेटा इस वजह से कह रहा हूँ छोटे हो, बड़े भी हो सकते हो, बेटा मान लेना, ठीक है, भाई मान लेना, जो भी मान लेना। आप यहां से यहां पहुंच रहे हो, नौकरी पे पहुंच रहे हो। अगर आपने एक गलती करी तो आप फिर से आके यहीं खड़े हो जाओगे और फिर से उसी भीड़ का हिस्सा बन जाओगे जो क्राउड यहाँ बैठ के नाच गाना देख रही थी, सपना चौधरी देख रही थी।
आप यहां से यहां आए हो, बहुत मेहनत से आए हो, तो ये मौका न गंवा देना कि यहां से फिर से वापस जाना पड़े। यहां से एक जंप में आपके पास अस्सी हजार पर महीने की सैलरी हो सकती है। और एक चीज और बता दूं, प्री में आपका कैसा परफॉर्मेंस है डजेंट मैटर, यहाँ पे टोटल परफॉर्मेंस मैटर करता है ये। तो ये मेरे लिए, अगर आप प्री नैरो मार्जिन से भी क्रॉस करते हो तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप इस पे जाओ। इसी वजह से मैं कहूंगा मैथमेटिक्स का ये पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड कर दूंगा, सारी क्लासेस भी अवेलेबल हैं। इसके लिए आपको ये जो भी क्वेश्चन मैंने बताया, इसके लिए मैं आपको बताता हूं, अपनी एक प्लेलिस्ट है 2011 से 2023 मेंस, देख लेना, सारे क्वेश्चंस करवा रखे हैं, ठीक है। ये आपको अगर लगे 2011 से लेके 2023, इसमें मैंने ज्योमेट्री, मेंसुरेशन सारे टॉपिक वाइज करवा रखे हैं। अगर आप इतना भी नहीं कर सकते तो आप मेंस पहली चीज, मतलब ये खुद से भी कर सकते हो, मेरी प्लेलिस्ट से भी कर सकते हो, जो मन करे करो। मैं, मेरे कहने का मतलब आपको करना है। अगर आप इतना नहीं कर सकते तो आप मेंस या नौकरी डिजर्व नहीं करते, ये कर लेना है एटलीस्ट। अगर आप फिर भी लगता है कि नहीं कर पाओगे तो मिनिमम 2023 के प्री के पेपर, 2024 के प्री के पेपर जो हो गए हैं, 2022 के प्री के पेपर, 2021 के प्री के, इतना तो मिनिमम प्री का पेपर, और 2023, 22, 21, 20, 19 और 18 ये मेंस का पेपर, मैथमेटिक्स का, cgl का, आ, अपना जो जो मेंस हुआ है, और सीपीओ में तो मैथ्स आता नहीं ये, और सीएचएसएल का भी देख लेना, सीएचएसएल का एक ही मेंस हुआ है अभी। तो ये मेंस के क्वेश्चंस आपको करने ही करने cgl के। अगर आप ये कर लेते हो तब तो 100% श्योर हो जाना कि आपका 100% स्कोर होगा। बट फिर से मैं कहूंगा कि इंग्लिश, रीजनिंग, जीके, इसका टाइम और कंप्यूटर सबसे इंपॉर्टेंट, इसका टाइम खराब करके मैथमेटिक्स पे ना वो करना, वरना आप सिलेक्ट नहीं हो पाओगे। मैथमेटिक्स के चैनल जरूर बना पाओगे कि आगे चल के मैथमेटिक्स का चैनल बना लो, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा कि देखो सिलेक्शन होना जरूरी है, ना कि अगर आपको लगता है कि आ, मैं चैनल बना के बहुत ज्यादा कमा लूंगा, चैनल और ये सारी चीजें, चैनल देखो चैनल में जितना आपको लगता है ग्रोथ है, बच्चे तो लिमिटेड है ना। बच, मैं बताऊं कि मैं इतना कंटेंट देने के बाद भी अभी कभी कभी उल्टे सीधे कमेंट होते हैं, तो आप वो झेल नहीं पाओगे और नौकरी में फिक्स हो जाएगा। आप नौकरी ले लो, उसके बाद चैनल भी बनाना, आप मेरे Competition Preparation चैनल को ही ले लेना, यही पढ़ाना, यही पढ़ाना, ये आपका हो जाएगा। आप पहले फोकस कर लो। कुछ लोग ब्लॉग करने लग जाते हैं, ये सब ये सब चीजें बाद में सिलेक्शन के बाद मौज के लिए करना, एक फिक्स अमाउंट पाने लग जाओ ना, एक ऑफिसर और रुतबा जो भी तुम्हें लगता हो वो मिल जाए ना, उसके बाद करना। तो मैं फिर से कहूंगा ये आपका Weightage है, किस टॉपिक को कितना टाइम देना है, क्या टॉपिक थोड़ा छोड़ सकते हो, मतलब मैं कहूंगा 99.99% आप कोशिश करो कि हो जाए। आप मान लो कि आपने इतनी कोशिश करी नहीं हुआ, 0.001% मान लो आपका चांस बन गया कि नहीं हो पा रहा है गुरुजी, तो आप उन टॉपिक्स देखो, इसमें से लीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है जिसमें आपको टाइम, जैसे प्रोबेबिलिटी एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको सकता है टाइम देके भी वहां गलत कराओ, हो सकता है कि कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का आपको फॉर्मूला नहीं याद है वहां गलत कराओ, लेकिन बाकी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ना इसमें फॉर्मूला और कॉन्सेप्ट अगर आपको आ गया तो आपसे गलत हो ही नहीं सकता। तो इसी वजह से मैं कहूंगा कि आपको अगर छोड़ना भी है तो वही छोड़ना।
बाकी फिर से वही बार बार रिपीट सजेस्ट कर रहा हूं, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके और कंप्यूटर, इसको इग्नोर ना करना। इसको इग्नोर कर दोगे तो जो 330 280 वाला एग्जांपल बताया उसी पे पहुंच जाओगे। बाकी प्रोबेबिलिटी मैं करवा दूंगा, बाकी सारी चीजें मैंने करवा दी है। स्टेटिस्टिक्स बाय rohit tripathi, जो भी आपको लगे वो बाय rohit tripathi सर्च कर लेना, आपको लिमिटेड टाइम में मोस्ट वैल्यूएबल कंटेंट मिल जाएगा। इस वजह से मैं ये नहीं कहता मैं बेस्ट टीचर हूं, लेकिन हाँ लिमिटेड टाइम में मैं बेस्ट आपको कंटेंट प्रोवाइड कर सकता हूँ। एक चीज और, अगर आपको किसी टॉपिक में दिक्कत है, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन कोई भी, तो Star Batch अपना अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। Star Batch और Star Batch 2.0, Star Batch है एडवांस पोर्शन के लिए और 2.0 है अरिथमेटिक के लिए। इससे ज्यादा अगर आपको मैथमेटिक्स में कुछ करने की जरूरत पड़ी तो मेंस के बाद मिलना, बताना कि कुछ करने की जरूरत पड़ी थी या नहीं। अब अगर आपको लगता है प्री क्वालिफाई करके आए हो कि अभी इतना करने के बाद गुरुजी इसमें मुझे प्रॉब्लम है, इसमें मुझे प्रॉब्लम है, इसमें मुझे प्रॉब्लम, अगर आपको 70% से ज्यादा टॉपिक में प्रॉब्लम है तो आप बैच ले लो और आपका इस बार मेंस नहीं होना 100%। अगर आपको 70, क्योंकि आप प्री क्वालिफाई करके आओ तो आपको 70% चीज में प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती, ज्यादा से ज्यादा 10-20% टॉपिक में प्रॉब्लम हो सकती है, 2-3 टॉपिक में, 4 टॉपिक में प्रॉब्लम हो सकती है। इसके लिए आपको मेंस बैच लेना है। अगर आपको लगता है कि आप मेंस बैच के साथ ये चीजें इंग्लिश, रीजनिंग, जीके और, अ, कंप्यूटर नहीं आपका लूज होगा, इसमें स्कोर नहीं खराब होगा, तो आप मैथ्स का बैच लो। बट ये ध्यान रखना, बैच उस टीचर का लेना जो आपको लिमिटेड टाइम में चीजें करवा दे। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि टीचर्स 900 क्लासेस करवाने लग जाते हैं, जो कि इस मेंस टाइम पे सबसे बेकार चीज, सबसे धोखे वाली चीज है, सबसे बड़ा धोखा है आपके लिए कि अगर आपको 900 क्लासें करवाई जाए या 200 क्लासें करवाई जाए, इतना टाइम नहीं है, क्योंकि फिर आप मैथमेटिक्स के टीचर बन सकते हो, सिलेक्ट नहीं हो सकते। आपको 2-4 टॉपिक में प्रॉब्लम है, यूट्यूब पे सर्च करो, सारे टीचर्स ने करवा रखा होगा, जिसका समझ में आया उसका करो। अपने चैनल के Star Batch, Star Batch 2.0 पे वो चीजें मिल जाएंगी, या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मैंने कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ करवाया होगा, वो मोर देन एनफ होगा। अगर आपको एक दो टॉपिक में दिक्कत है, कोई अगर कहने आए मेंस का बैच ले लो, थप्पड़ मारो कि कोई सजेस्ट करा कि गुरुजी का वो वाले गुरुजी का बैच ले लो, थप्पड़ मारो, भगाओ उसको, गुरुजी का बैच तुम लो, हमें नहीं लेना। और आपको अगर कह दो कि 50% 60% टॉपिक में प्रॉब्लम हो रही है, तो भैया आप मेंस के लिए रेडी नहीं हो। आप अगर मैथ्स में लग गया 100% करने में, आप इसको 70-80% ले जाने में टाइम लगेगा और उसके चक्कर में आप मैथमेटिक्स, इंग्लिश, रीजनिंग खो दोगे। तो मैं ये कहूंगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज एक और फिर से बताता हूं कि अगर आपका 130 प्लस है, आपको लगता है कि आपका सिलेक्शन होगा नहीं होगा, तो अपना टाइम ना वेस्ट करो, आप मेंस के लिए पढ़ो। अगर अब की बार नहीं तो अगली बार मेंस में काम आ जाएगा, एनालिसिस मैं कर दूंगा। बाकी इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all. इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लेना कि आपका क्या टॉपिक वीक है, क्या टॉपिक अच्छा है, क्या टॉपिक अभी आपको ज्यादा टाइम देना है, उस हिसाब से आप अपना टाइम प्लान कर लें। फिर मैथमेटिक्स के बाद इंग्लिश की चाहिए, रीजनिंग की चाहिए, जीके की चाहिए, जो भी चाहिए आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो कैसे लगी ये भी बता सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कई सारी वीडियोस दिख रही होंगे, आप उस पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, all the very best for all, Vande Mataram and जय हिंद।